Welcome प्यारे बच्चों, इंजीनियर्स GateWay के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर मैं Lalit राठी फिर से आपका स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप थंबनेल देख भी रहे होंगे, आज हम जो हमारा Environment एंड ecology है उसका लास्ट यूनिट वन शॉट में ख़त्म करेंगे। I hope आपको इस सब्जेक्ट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रही होगी। कोई समस्या अगर आपको आ रही है तो आप जाइए Environment एंड ecology की प्लेलिस्ट चेक कीजिए, वहाँ पर यूनिट फर्स्ट हमने चैप्टर वाइज कवर अप किया हुआ है, फिर यूनिट सेकंड को भी हमने टॉपिक वाइज कवर अप किया है, और unit third, unit fourth and आज यूनिट फिफ्थ की वन शूट वीडियो हम ख़त्म करेंगे। तो आज ये आपका सब्जेक्ट जो है ये ख़त्म हो जाएगा। लेकिन इसके बाद भी यहाँ पर कुछ टॉपिक ऐसे हैं जो टॉपिक्स के अंदर दिए हुए हैं, डिफाइन नहीं है और एग्जाम में पूछे भी गए हैं, तो उन टॉपिक्स को हम एक साथ एक वीडियो में कवर अप कर लेंगे। तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं यूनिट नंबर फाइव, एक वन शूट में इसको ख़त्म करते हैं। उससे पहले आप दस सेकंड का समय निकालेंगे और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे अपने फ्रेंड्स के साथ, जिससे कि इंजीनियर्स GateWay का जो ये मुहिम है फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराने की, आपको एक वैल्यूएबल एजुकेशन वो पहुंच सके हर बच्चे तक, और कोई भी बच्चा कहीं भी ना कहीं ये ना सोचे कि मेरी जो तैयारी है वो कम है, कहीं ना कहीं अपने आप को कम ना आके। तो इसलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। आज इस वीडियो में हम जो कवर अप करने वाले हैं वो Environment Protection Act आपको सिलेबस में सबसे पहले ही मिल जाएगा यूनिट फर्स्ट में। फिर initiative by the NGO, NGO का क्या महत्व है हमारे एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने में। फिर Human Population के बारे में हम बात करेंगे, क्या इफेक्ट होता है एनवायरनमेंट पर उसका, PopulationGrowth का, है ना। Environmental Education की बात करेंगे और लास्ट में हम Women Education की बात करेंगे, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक्स आज हम इसमें कवर अप करने वाले हैं। इसके बाद कुछ टॉपिक्स ऐसे रह जाएंगे जो Environmental Protection Act के अंदर ही आते हैं, या फिर ये एक्ट किस सिनेरियो में, किसकी वजह से हमारे सामने आया, that means the Bhopal gas tragedy, तो उस पर भी हम बात करेंगे क्योंकि क्वेश्चन पूछा गया है। तो उन सब टॉपिक्स को हम एक पर्टिकुलर वीडियो में स्पेशल फॉर एग्जाम करके वहां पर कवर कर लेंगे। और साथ ही साथ मैं बताना चाहता हूं कि बच्चों की डिमांड पर एक ऐसी वीडियो हम Environment एंड ecology की लेकर आएंगे जिसमें कंप्लीट एनवायरनमेंट का एक ओवरव्यू आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। मतलब अगर आपने उस वीडियो को देख लिया तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको सभी टॉपिक्स के बारे में थोड़ा सा नॉलेज जरूर मिल जाएगी और इस Environment एंड ecology सब्जेक्ट के लिए वही इनफ है। मैं स्टार्टिंग से आपको यही बताता हुआ आ रहा हूं कि आपको रटना नहीं है इस सब्जेक्ट को, अपनी समझ से लिखना है। बस एक डायरेक्शन आपको मिल जाए, पता होना चाहिए कि इस टॉपिक में क्या चीज़ है, क्या हमें बताना है। तो वही चीज़ हमने यहाँ पर कोशिश की है आपको बताने की, और उसी को देखते हुए आज हम यूनिट फिफ्थ को वन शूट में ख़त्म कर लेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप पिक्चर देख रहे होंगे, Environment Protection Act 1986। ठीक है, आज हम स्टार्ट इसी से करेंगे, इसी के बारे में हमें बात करनी है, क्योंकि हमने इससे पहले जो वीडियोस देखी हैं उन सब में हमने क्या देखा बेटा, उन सब में हमने देखा कि हम किस तरीके से अपने एनवायरनमेंट को हार्म पहुंचा रहे हैं, हमारा एनवायरनमेंट किस तरीके से हमारी वजह से कितना हार्म उसको देखने को मिल रहा है, इकोसिस्टम, ecology या फिर आपका बायोडाइवर्सिटी कितनी ख़राब हम करते जा रहे हैं डे बाय डे, अपनी ज़रूरतों को या अपने मतलब शौक के लिए, है ना। मैं अगर सिंपल उसमें कहूँ तो इसलिए अपने एनवायरनमेंट को बचाए रखने के लिए, इस प्लेनेट पर अपने जीवन को बचाए रखने के लिए, अस्तित्व को बचाए रखने के लिए गवर्नमेंट ने फिर एक एक्ट जारी किया 1986, जिसमें हम एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करते हैं। क्योंकि हम शुरुआत से ही पढ़ते हुए आ रहे थे बेटा Environmental Education में, यहाँ पर भी हम डिटेल में बात करेंगे आज उसकी, कि अगर आपको किसी चीज़ को सही कराना है तो पहले इंडिविजुअली हमें समझना है, अगर इंडिविजुअली भी हम नहीं समझ पा रहे तो उस पर कोई लॉ आप बना दीजिए। वही काम है एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने का, Environmental Protection Act 1986। चलिए समझते हैं क्या कहता है ये। Environment Protection Act 1986 was introduced to protect and improve the environment in the India. The Environment Protection Act 1986 gave the central government the authority to create the agencies tasked with preventing environmental pollution in all form and addressing particular environmental issues unique to certain region of the nation. मतलब ये एक तरीके का एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने वाला एक्ट है जो 1986 में आया था। सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से अथॉरिटीज़ हैं, असाइन की जाती हैं टास्क, जिसमें हमें प्रिवेंट करना है, हमें रोकना है एनवायरमेंटल पॉल्यूशन को, वो किसी भी क्षेत्र में पॉल्यूशन हो। ऐसा नहीं है कि एयर पॉल्यूशन पे ही बात करनी है, वाटर पॉल्यूशन पे भी बात करनी है, नॉइज पॉल्यूशन पे भी बात करनी है, लाइट पॉल्यूशन पर भी बात करनी है, सॉइल पॉल्यूशन पे भी बात करनी है। ठीक है, आगे Environment Protection Act 1986 root in the Stockholm Conference of the United Nation Conference on the Human Environment, यानी कि Environmental Protection Act जो है उस पर बात हुई स्टॉकहोम सम्मेलन जो कॉन्फ्रेंस हुई थी United Nation configuration and United Nation Conference on Human Environment, उसमें the act also has the backing of the Indian Constitution through the fundamental duties added by the forty second Amendment Act, यानी कि जो हमारा संविधान है उसमें बयालीसवें संशोधन में ये चीजें ऐड की गई। Know more about the features and summary of the Environmental Protection Act 1986। आगे हम बात करते हैं इसकी 1940, 1986 जो Environmental Protection Act है। ठीक है, चलिए थोड़ा सा थ्योरेटिकल चीज़ें इसलिए हैं क्योंकि थ्योरी वाला ही टॉपिक यहाँ पर है, तो मैं कोशिश की है मैंने ज़्यादा से ज़्यादा मैटर आप तक पहुँचा सकूँ, तो इसलिए मैं थोड़ा ज़्यादा थ्योरी लेकर आया हूँ, जिस वजह से आपको हर फील्ड में, हर क्षेत्र की तरफ से मैं आपको इंट्रोड्यूस करा दूँ कि आपके दिमाग में आपको मैटर मिल जाए, फिर लिखना आपको अपनी मर्जी से है, ठीक है। आगे, everyone is aware of the harm done to the environment including its nature and the effects. मतलब सब जानते हैं इस बारे में कि हम कैसे एनवायरनमेंट को हार्म कर रहे हैं, नेचुरली कैसे हम उसको इफेक्ट कर रहे हैं, है ना। आगे, the Environmental Protection Act 1986 was enacted by the government in the response of growing concern from the civilization and industrialization, क्योंकि सिविलाइजेशन और इंडस्ट्रियलाइजेशन बहुत ज़्यादा हो रहा है, इस वजह से इस एक्ट को लेकर आया गया। और मेन रीज़न मैंने आपको बताया है भोपाल गैस ट्रेजेडी, इसके बारे में आप अभी यहाँ पर पढ़ेंगे। It was a toughful step towards the environment safe keeping and improvement. The Environment Protection Act was legislated in May 1986 because of the aftermath of the Bhopal gas tragedy in 1984. Main कारण ये है, भोपाल गैस ट्रेजेडी जो हुई थी, भोपाल में जो गैस लीक हुई थी, उससे वहाँ पे जो जीवन अस्त व्यस्त हुआ था, उसके बाद इस एक्ट को लागू करना जरूरी हो गया, ठीक है। The act was implemented in November 1986, 1986 के नवंबर में इंप्लीमेंट कर दिया गया। आगे, the Environmental Protection Act of 1986 serves as a pivotal legislation in the India aim at ensuring sustainable development, protection and enhancement of the environment. यानी कि इसमें मेनली जो फोकस किया गया है वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट, कैसे हम एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट कर सकते हैं और कैसे उसको एनहेंस्ड कर सकते हैं, इस पर बात की गई। इसी के अकॉर्डिंग इसको डिजाइन किया गया। It encompass various measures and the provisions to enforce the objectives of the act and impose penalties in case of the non compliance by the individuals or organization. मतलब इस तरीके से डिजाइन किया गया। अभी हम इस पर स्टेप बाय स्टेप बात करेंगे कि क्या-क्या चीज़ें इसमें हैं, क्या-क्या डिफाइन किया गया है, क्या-क्या इसमें आप पेनल्टीज लगा सकते हैं, क्या-क्या अगर कोई इन लॉज को फॉलो नहीं करता तो उसको क्या-क्या चीज़ें देखनी पड़ेंगी, ठीक है। आगे, this act is the result of series of legislative action that followed to the Stockholm conference, including the Wild Life Protection Act 1972, water यानी कि prevention and control of the pollution act of 1974, air यानी कि prevention and control of the pollution act 1981। मैं जिस बात में बात कर रहा था आपसे, तो तीन टॉपिक आपको ये भी पढ़ने हैं, wild life protection act 1972, फिर water prevention and control of pollution act 1974 and the air act 1981। तो इन सबको हम एक वीडियो में कवर करेंगे, साथ जिसके रहेगा भोपाल गैस ट्रेजेडी, यानी कि फिर आपकी एक मजबूत तैयारी हो जाएगी, क्योंकि ये टॉपिक्स आपके बेटा सिलेबस में डायरेक्टली नहीं दिए हुए हैं, लेकिन अगर आप क्वेश्चन पेपर उठाकर देखेंगे तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है। तो इन तीनों टॉपिक्स और प्लस भोपाल गैस ट्रेजेडी 1984 को हम एक वीडियो में एक साथ खत्म कर लेंगे। ठीक है, क्लियर हुआ? अगर मैं इसी में लेकर आता तो वो लंबा हो जाता वीडियो, है ना। क्लियर है ना, समझ गए? तो ये आपका Environmental Protection Act के बारे में है। हर फील्ड पर यहाँ पर बात की गई है और जो उससे पहले लॉ या बाद में बने हुए वो सब इसमें डिफाइन है। मतलब जैसे आप यहाँ पर देख रहे होंगे ना, इससे पहले वाटर को कंट्रोल करने के लिए 1974 में एक एक्ट बना, एयर पॉल्यूशन को कंट्रोल करने में 1981 में एक एक्ट बना, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन के लिए 1972 में ऑलरेडी एक एक्ट चल रहा था। तो इन सबको भी इंक्लूड किया गया 1986 में। ठीक है, तभी मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था कि हर फील्ड में हमें एनवायरनमेंट को सही करना है। आगे बात करते हैं क्या ऑब्जेक्टिव था प्रोटेक्शन एक्ट 1986 का। तो Environmental Protection Act 1986 aim to provide for the protection and improvement of the environment, prevention and control of the pollution and the promotion of the sustainable development. ठीक है, ये इसका क्या था, ऑब्जेक्ट था। It set out object objectives to safeguard ecological balance, safeguard human health and ensure the effective utilization of environmental resources. ठीक है, यानी कि इफेक्टिवली यूटिलाइजेशन एनवायरमेंटल रिसोर्सेज का, उसके बारे में यहाँ पर बात की गई। आगे इसमें अगर हम बात करें तो form to carry out the decisions made at the United Nation Conference on the Human Environmental held in the Stockholm सम्मेलन इन द जून 1972। इसमें जून 1972 के स्टॉकहोम सम्मेलन में इसके बारे में बात की गई। आगे in instills government protection and regulation towards the environmental safety, यानी कि एनवायरमेंटल की सेफ्टी की तरफ ध्यान दिया गया प्रोटेक्ट करने के लिए और उसको रेगुलेट करने के लिए। Coordinates the action of various regulating bodies working towards the cause, मतलब कोऑर्डिनेट बनाया गया कि कौन-कौन से ऐसे वेरियस बॉडीज हैं जो इसको हार्म कर रही हैं या जो इसके लिए रेस्पॉन्सिबल हैं। Enforce general environmentalLaws in case of the environmental hazards, कुछ जनरल लॉज बनाए गए जो एनवायरनमेंट को मतलब नुकसान पहुंचा रहे हैं, उनको ध्यान में रखते हुए। Providing penal penalising code for the individuals and institutions for the environmental damage, यानी कि कुछ कोर पेनल्टीज भी यहाँ पर बनाई गई जो इंडिविजुअली या इंस्टीट्यूट की फॉर्म में डैमेज कर रही हैं एनवायरनमेंट को। प्रमोट्स सस्टेनेबल एनवायरमेंटल डेवलपमेंट, यानी कि जो प्रमोट करते हैं सस्टेनेबल एनवायरमेंटल डेवलपमेंट को, ठीक है। तो ये कुछ यहाँ पर ऑब्जेक्टिव्स रहे इसके लॉ के। आगे बात करते हैं Environmental Protection Act 1986 का कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन क्या है। The Environmental Protection Act 1986 was introduced under the Article दो सौ तिरपन of the Constitution, which covers legislations for affecting international agreements. यानी कि हम अपने संविधान के आर्टिकल दो सौ तिरपन में इसकी को देख सकते हैं, ये वहां पर प्रावधान दिया गया है। आगे बात करें आर्टिकल 48 ए यानी अनुच्छेद 48 A A of the Constitution was added by the 42nd Amendment Act, यानी कि बयालीसवें संविधान संशोधन में 48 ए एक्ट को संविधान मतलब अनुच्छेद को ऐड किया गया संविधान में, which states that the state shall make efforts to protect and improve the environment and to safeguard the forest and wildlife of the country. यानी कि इसमें हमें एनवायरनमेंट को सेव करना है और जो वाइल्ड लाइफ है कंट्री की उसको भी बचा कर रखना है, ये इस आर्टिकल में अनुच्छेद में बताया गया, ठीक है। वहीं पर आर्टिकल अनुच्छेद इक्यावन ए में क्या बात की गई, ऑफ द फंडामेंटल ड्यूटीज, जो फंडामेंटल ड्यूटीज के अंतर्गत states that every citizen shall protect the environment. तो यानी कि इसमें फंडामेंटल ड्यूटीज में इसको ऐड कर दिया गया कि हर एक नागरिक एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करेगा। वहीं पर Environmental Protection Act 1986 is applicable to complete India, पूरी इंडिया में अप्लाई कर दिया गया, including the Jammu and Kashmir, जिसमें जम्मू एंड कश्मीर भी शामिल है, ठीक है। तो ये आपका संविधान से संबंधित प्रोविजन हो गए Environmental Protection Act 1986 के, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं फीचर्स क्या हैं इस लॉ के। Features of Environmental Protection Act 1986। तो पहला point, the central government has the power to take any such measure of the safeguard and improve the environment in coordination with the state government. मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट कोई भी एक्शन ले सकती है स्टेट गवर्नमेंट के साथ कोऑर्डिनेट करके, अगर उसको कहीं लग रहा है कि हमें एनवायरनमेंट में इस इस फील्ड में या इस क्षेत्र में एनवायरनमेंट को सेव करना है या सस्टेनेबल डेवलपमेंट पर ध्यान देना है। वहीं पर nation wide programme can be launch to fight and prevent environmental pollution, मतलब कुछ ऐसे प्रोग्राम्स लॉन्च करने हैं जो एनवायरनमेंट पॉल्यूशन को रोक सकें, उसके अगेंस्ट फाइट कर सकें। वहीं पर emission standards and the guidelines for discharging environmental pollutants can be laid down, है ना। इस पे भी यहाँ पर डिस्कशन किया गया। इसमें ये फीचर है Environmental Protection Act का, मतलब जो भी एमिशंस हो रहे हैं उन पर भी कहीं ना कहीं हमें ध्यान रखना है, जो लेड है उसको हमें कहीं ना कहीं कम करना है। आगे the central government may appoint officers under the Environmental Protection Act, मतलब इस प्रोटेक्शन एक्ट के अकॉर्डिंग इस पे काम करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने ऑफिसर्स भी असाइन किए, उनको भी हायर किया। Procedures safeguards, no person may handle or may be made to handle any hazard substance other than following the procedure and with the appropriate safeguard। मतलब मतलब सभी नागरिक को ये ध्यान रखना है, इस प्रोटेक्शन एक्ट का उल्लंघन नहीं करना है। वहीं पर power of entry and the inspections, inspection की, एंट्री की, ये सब पावर यहाँ पर दी गई। Establishment of the environmental laboratories, environmental laboratories को स्टेबल किया गया जिससे कि वहाँ पर जिस चीज़ को हम प्रोटेक्ट करना चाहते हैं उसकी स्टडी की जा सके, किस तरीके से हम उसको और तरीके से प्रोटेक्ट कर सकते हैं या उसको बचा सकते हैं, है ना, इसलिए वहाँ पर एनवायरमेंटल लेबोरेटरीज बनाई गई। आगे appointment of the government analyst, यानी कि गवर्नमेंट के बिहाफ पर एनालिसिस्ट को अपॉइंट किया गया, मतलब जो एनालाइज करें कि हाँ किस वजह से अगर कोई भी वाइल्ड लाइफ यहाँ पर ख़त्म हो रही तो किस वजह से हो रही है, क्या कारण है, कैसे हम उसको रोक सकते हैं, इस इन सब को एनालाइज करने के लिए। आगे बात करते हैं penalties of for offence and cognizance of the offence, मतलब पेनल्टीज भी यहाँ पर दी गई अगर कोई इस लॉ को का उल्लंघन करता है तो डिफरेंट डिफरेंट पेनल्टीज उसको भरनी पड़ेंगी। Offence by the companies and offence by the government department, है ना, सबके लिए, चाहे कंपनी हो कोई चाहे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट क्यों ना हो, Environment Protection Act में सबके लिए कुछ ना कुछ पेनल्टीज, कुछ ना कुछ पनिशमेंट है। ठीक है, चलिए आगे बात कर लेते हैं। अब ये कैसे डिफर है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट से Environmental Protection Act, थोड़ा सा इसके बारे में देख लेते हैं। The Environment Protection Act 1986 is an umbrella act. Umbrella मतलब क्या है आगे देखते हैं। Act for the various environmental legislation and provide a framework for the coordinating various central and the state authorities activities to protect and the safeguard the environment. Umbrella means मतलब यहाँ पर आप इसको एक तरीके से कह सकते हैं, इसमें सभी तरीके से आप एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करते हैं, है ना। जबकि on the other hand the Wild Life Protection Act 1972 focus on protecting flora and fauna and their habitats, मतलब Nine, Wild life protection act 1972 में फोकस किया गया केवल फ्लोरा एंड फोना को प्रोटेक्ट करने में, लेकिन यहाँ पर सभी सिनेरियो, सभी पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना है। ठीक है, ये एक माइनर डिफरेंस हो जाता है दोनों एक्ट्स के बीच। आगे बात करते हैं, Environment Protection Act 1986 focus on environmental pollution and other standard of the safeguarding the environment. वहीं पर Wild life protection act 1972 focuses on the protecting the species of animals and plants and preventing the hunting and trade of the species. ठीक है, तो ये दोनों में डिफरेंस हो जाता है Environment Protection Act और as well as the wild life protection act में। क्लियर है? तो अगर मेन डेफिनेशन की बात करें या डिफरेंस की बात करें तो Environmental Protection Act जो है वो फोकस करता है पॉल्यूशन पर और ये फोकस करता है स्पेसीज पर, मतलब कैसे उनको प्रिवेंट करना है, कौन उसको हंट कर रहे हैं, किस वजह से ये लुप्त हो रही हैं चीज़ें। ठीक है, तो ये आपका दोनों में डिफरेंस हो जाता है एक्ट में। अब कंप्लेंट कैसे हो सकती है? Complaint under the under the environmental protection act 1986। तो the Environment Protection Act 1986 allow the following parties to file a complaint in case of the infringement of any objective of the rule of the act. मतलब Environmental Protection Act 1986 के बिहाफ पर आप पैनल मतलब कंप्लेन कर सकते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट या किसी भी कंपनी या किसी भी पर्सन के अगेंस्ट जो कहीं ना कहीं हार्म पहुंचा रहा है एनवायरनमेंट को या फिर इस लॉ का उल्लंघन कर रहा है। तो द सेंट्रल गवर्नमेंट और any regulatory institution acted to the government, है ना। आगे any individual who has to intention to और who files the complaint within sixth day against the doing of the alleged offence. मतलब कोई भी इंडिविजुअल हो, कोई भी सेंट्रल गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट हो, कोई भी आपका मतलब नॉन गवर्नमेंट फॉर्म फॉर्म हो, इंस्टीट्यूट हो, वो कंप्लेन कर सकता है अगर उसे लग रहा है कि कहीं ना कहीं एनवायरनमेंट को हार्म पहुंचाया जा रहा है और वहाँ पर बहुत सारी दिक्कतें वहाँ पर एनवायरनमेंट में देखने को मिल रही हैं, तो कोई भी कंप्लेन कर सकता है। ठीक है, आगे बात करते हैं क्या क्या पनिशमेंट है कंप्लेन होने पर, जिसके खिलाफ कंप्लेन हुई है। तो punishment under the environment protection act 1986 इनकी बात करें तो the environment protection act of the 1986 including provisions for punishing offences related to the endangering the human environment, safety and the health.
Section 15 of the act specifies the punishment that can be imposed for breaching its provisions. मतलब सेक्शन 15 जो है इस एक्ट का वो पनिशमेंट को बताता है। Following are the punishments under the Environment Protection Act 1986। पहला पनिशमेंट जेल हो सकती है लगभग 5 साल की, वहीं पर फाइन देना पड़ सकता है लगभग 1 लाख तक का। अगर दोनों चीजें हैं, मतलब एक कुछ इस तरीके का सिनेरियो होता है तो दोनों फाइन्स और जेल दोनों चीजें हो सकती हैं, और फिर भी अगर कंटिन्यू चीजें रहती हैं तो जेल का जो टाइम है वो बढ़ाया जा सकता है, एक्सीड किया जा सकता है 7 साल के। तो ये पनिशमेंट है इस Environmental Protection Act 1986 में। अगर कोई एनवायरनमेंट को हार्म पहुंचाता है और उसकी कंप्लेन होती है और वो उस कंप्लेन में सही पाया जाता है, दोषी पाया जाता है, देन उस पर पनिशमेंट 5 साल तक की जेल, लगभग 1 लाख तक का जुर्माना, दोनों भी हो सकते हैं। और अगर और ज़्यादा सिचुएशन क्रिटिकल है, यानी कि वो तब भी नहीं रुका है, देन उसकी जेल को एक्सटेंड करके 7 साल तक बढ़ाया जा सकता है। तो ये पनिशमेंट है इस एक्ट के हिसाब से, ठीक है। अब इस एक्ट में कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस भी दी गई हैं, उसको भी हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। Section 2 of the Environmental Protection Act 1986 deal with the definitions. इसमें कुछ डेफिनेशंस बताई गई हैं। Some of the important definitions are as under. जैसे एनवायरनमेंट की डेफिनेशन यहाँ पर दी गई है, includes water, air and the land and the interrelationship which exist among and between water, air and the land and the human beings, other living creatures, plants, microorganism and the priority property. ठीक है, यानी कि एनवायरनमेंट की डेफिनेशन की बात करें तो वाटर ले लीजिए, एयर ले लीजिए, लैंड ले लीजिए, इनके बीच में इंटर रिलेशनशिप है and between the water, air, land and human beings और other limbs, living creatures, plants, micro organisms, सब प्रॉपर्टीज के बीच में ये एनवायरनमेंट को इन्होंने डिफाइन किया है सेक्शन 2A में, क्योंकि सारी डेफिनेशन सेक्शन 2 के अंतर्गत हैं इस लॉ के, तो सेक्शन 2 का जो ए है वो आपको एनवायरनमेंट की डेफिनेशन बताता है। वहीं पर एनवायरमेंटल पॉल्यूटेंट की अगर हम बात करें, मींस एनी सॉलिड, लिक्विड और gaseous substance prevent in such concentration as may be or tends to be injurious to the environment. मतलब ऐसे सब्सटेंसेस, चाहे वो सॉलिड हो, लिक्विड हो, गैसेस हो, जो आपके कहीं ना कहीं हार्म पहुंचा रहे हैं एनवायरनमेंट को, वो आपके एनवायरमेंटल पॉल्यूटेंट में आ जाते हैं। ये सेक्शन 2 के 2B में दिया हुआ है।
डेफिनेशन। वहीं पर एनवायरमेंटल पॉल्यूशन की बात करें, means presence in the environment of any environmental pollutant. जो ऊपर पॉल्यूटेंट्स डिफाइन हुए हैं अगर वो एनवायरमेंट में पाए जाते हैं दैट मीन्स एनवायरमेंट पॉल्यूशन उसको कहा जाएगा। ये सेक्शन टू सी में दिया गया है। It cause imbalance in environment, जो इनबैलेंस क्रिएट करता है एनवायरमेंट में। द मटेरियल्स और the substances when after mixing in air, water और land alters their property in such manner that the very use of all or any of the air, water and the land by man any and any other living organism becomes lethal and the dangerous for the health. मतलब कोई भी प्रॉपर्टी वाटर की, एयर की या लैंड की, इन पॉल्यूटेंट्स की वजह से अगर क्या होती है, चेंज होती है, उसमें कोई चेंज आता है, तो दैट मीन्स वो आपका डेंजरस है हेल्थ के लिए, तो उसको हम एनवायरमेंटल पॉल्यूशन बोलेंगे। ठीक है, वहीं पर हैंडलिंग की यहाँ पर डेफिनेशन दी गई है नेक्स्ट सेक्शन में। In relation to any substance it means the manufacturing, processing and treatment, packing, storage and transportation, use, collection, destruction, conversion, offering for the sale, transfer और द लाइक ऑफ सच सब्सटेंसेस। इसको हम हैंडलिंग की डेफिनेशन यहाँ पर बोली गई है सेक्शन टू डी में। मतलब कैसे हमें हैंडल करना है, उस हैंडलिंग में जैसे मैन्युफैक्चरिंग कैसे कर रहे हैं, प्रोसेसिंग उसकी कैसे कर रहे हैं, ट्रीटमेंट पैकिंग कैसे हो रही है, स्टोरेज कैसे, इस इन सब चीज़ों को हैंडलिंग में डिफाइन किया गया है। वहीं पर हजार्ड्स सब्सटेंसेस की अगर हम बात करें, मीन्स एनी सब्सटेंस और preparations which by reason of its chemical and physical chemical properties is liable to cause harm to the human being or other living creatures, plant, microorganism, properties or environmental. तो वो हजार्ड सब्सटेंसेस में आ जाएंगे, मतलब ऐसे सब्सटेंसेस जो केमिकली या फिजिकल केमिकल प्रॉपर्टीज में चेंज करते हैं, जो कि human beings, other living beings, plants, micro organisms को, एनवायरनमेंट को हार्म पहुंचाते हैं। तो these are the hazard hazardous substances और इसको सेक्शन टू के ई में डिफाइन किया गया है। वहीं पर आगे बात करें occupier, it means a person who has control over the affairs of the factories और the premises and includes in the relation of any substance the person in the possessions of the substances, और इसको डिफाइन किया गया है सेक्शन टू के एफ में। तो ये कुछ डेफिनेशंस आपकी दी गई थी Environmental Protection Act के सेक्शन नंबर टू में। ठीक है, आई होप आपको थोड़ा सा इनके बारे में पता चला होगा, यानी कि हर फील्ड को ध्यान में रखते हुए इस एक्ट को डिजाइन किया गया।
एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन की अगर हम बात करते हैं तो environmental protection is a practice of protecting the natural environment and its resources, यानी कि एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन जो है वो एक तरीके की प्रैक्टिस है प्रोटेक्ट करने की नेचुरल एनवायरनमेंट को या उसके रिसोर्सेज को बाय एनी इंडिविजुअल और any organise organisation for the benefit of both the environment and the human being. मतलब ये आपका कोई भी ऑर्गेनिज्म या पर्टिकुलर इंडिविजुअली कोई भी व्यक्ति इसको प्रोटेक्ट कर सकता है अपने फायदे के लिए या फिर एनवायरनमेंट के फायदे के लिए, है ना। आगे, it means protecting our own surrounding in a manner so that we can live properly. मतलब अगर हम अपने आसपास की चीज़ों को प्रोटेक्ट करके रखते हैं तो हम इजीली अपनी जीवन को जी सकते हैं, ठीक है। To live properly we need fresh air. सबसे पहले हमें अच्छी हवा चाहिए, शुद्ध हवा चाहिए। Abundance of fresh water, fresh water चाहिए। Food and the favourable climate conditions and the presence of the other living being around us. मतलब ये सारी चीज़ें हमारे पास होनी चाहिए, हमारे आसपास होनी चाहिए, तभी हम अच्छे से अपना जीवन जी सकते हैं। आगे, environmental protection in the key of for the wildlife conservation as well as it is very important from the well-being humans. A better environment is the key for the better living on the earth. मतलब एक अच्छा एनवायरनमेंट एक की है अच्छा जीवन जीने के लिए धरती पर, है ना। आगे, the live properly we need to protect our environment, और उसके लिए हमें अपना एनवायरनमेंट प्रोटेक्ट करना पड़ेगा। In this world with the development we are approaching to degrade our environment rapidly, hence we must start to do something to protect our environment for our own sake. मतलब हम जैसे जैसे तरक्की कर रहे हैं, डेवलपमेंट कर रहे हैं, वैसे वैसे हम कहीं ना कहीं अपने एनवायरनमेंट को बहुत तेज गति से हार्म पहुंचा रहे हैं। इस चीज़ को हमें समझना है, ध्यान रखना है और इस पे काम करना है, क्योंकि अगर हमें इस अर्थ पर अच्छा जीवन जीना है तो उसके लिए हमारे पास एक बेटर वातावरण होना चाहिए, ठीक है। अगर आप सपोज इसको इस तरीके से समझ सकते हैं, अगर आप किसी चीज़ की प्रिपरेशन कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, आप तैयारी कर रहे हैं या आप बीटेक ही जैसे कर रहे हैं, तो आपके आसपास किस तरीके के आपके फ्रेंड्स हैं उसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा आपकी स्टडी पर। तो वैसे ही आपके आसपास कैसा एनवायरनमेंट है उसका इफेक्ट पड़ेगा आपकी हेल्थ पर, ठीक है। इसलिए हमें एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना जरूरी है। अब इसमें प्रोटेक्ट करने में रोल ऑफ गवर्नमेंट क्या है, है ना, और नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस का क्या रोल है, वो हम यहाँ पर बात करेंगे। Government is protecting environment through the different departments by some acts and the rules like the wild life protection act 1972, the biological diversity act 2002, the Environmental Protection Act and Rule 1986, the Environmental Protection Second Amendment Rules 2004, Forest Act 1980, Amended 1988, Forest Rules 2003 etcetera. तो यानी कि गवर्नमेंट जो है वो भी कहीं ना कहीं एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के बारे में सोच रही है, उस पर काम कर रही है। वो किस तरीके से कर रही है, या तो एक्ट बनाकर या रूल्स बनाकर, है ना। In our country all natural resources are assessed and protected by the various departments such as the Department of Forest, Geological Survey of India, Zoological Survey of India, Botanical Survey of India, State Biodiversity Board, PollutionControl Board etcetera. मतलब हमारे देश में अलग अलग मतलब डिपार्टमेंट जो है वो कहीं ना कहीं प्रोटेक्शन, एनवायरनमेंट के प्रोटेक्शन पर काम कर रहा है, उसके डिपार्टमेंट भी बने हुए हैं, उन पे काम होता है। आगे all these departments and working bodies in the combination act for the for the cause of the conservation and the environmental protection. ठीक है, अब आजकल देख भी रहे होंगे आप कि जैसे ही मतलब पर्यावरण को बचाने के लिए पेड़ लगाना की मुहिम चलती है कि इतने पेड़ आपको लगाने चाहिए, हर साल एक पेड़ लगाना चाहिए। तो इस तरीके से कहीं ना कहीं अवेयरनेस हो भी रही है लोगों में, नागरिकों में अवेयरनेस आ भी रही है, और इसी वजह से आपको ये नॉलेज भी दी जा रही है या फिर ये सब्जेक्ट आपके सिलेबस में इंट्रोड्यूस किया गया है। ठीक है, चलिए आगे बात कर लेते हैं। Role of non government organisations का क्या है, जिसमें हम भी आ जाते हैं, है ना। अगर हम बहुत सारे लोग मिलकर काम करें तो वो एक ऑर्गेनाइजेशन बन जाती है, क्योंकि वो गवर्नमेंट की तरफ से नहीं चल रही है या गवर्नमेंट उस पर काम नहीं करती है, गवर्नमेंट के तरीके से हम उस पर काम नहीं कर रहे हैं, तो दैट मीन्स वो नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन कहलाती है, जिसको हम एनजीओ बोलते हैं, है ना। As our natural resources are spread over entire geographical boundaries within the human habitations in the remote inaccessible places, hence only for the government department it is impossible to maintain or look after those resources in the best possible manner. मतलब कहने का ये है कि हमें पता है कि नेचुरल रिसोर्सेज सब जगह फैले हुए हैं पूरे क्षेत्र में, तो सब जगह पर गवर्नमेंट मतलब इसको कंट्रोल नहीं कर सकती है। इस वजह से क्या होता है कि हमें नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन की तरह काम करना है। NGOs come into the picture at that this point, मतलब इस सिचुएशन में एनजीओ जो है वो काम आती है, यानी कि क्षेत्र में कुछ लोग मिलकर एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए काम करते हैं, है ना। जैसे आप अपने क्षेत्र में देखते होंगे पर्यावरण प्रहरी, वो पेड़ लगाते रहते हैं, है ना। तो उनको गवर्नमेंट वो की तरफ से नहीं चल रहे हैं वो, तो वो नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में आ जाते हैं, एनजीओ में आ जाते हैं। NGOs are the organization run by a group of the focused people to attain certain objectives. मतलब एक पीपल्स का ग्रुप रहता है जो एक पर्टिकुलर प्रॉब्लम को सॉल्व करने पर काम करता है, है ना। यानी कि कहीं पे अगर पानी की समस्या है तो उस पानी को बचाने का वो कहीं ना कहीं उस पर काम करते हैं। कहीं पर एयर पॉल्यूशन ज़्यादा है तो वो कहीं ना कहीं उसको प्रिवेंट, एयर को प्रिवेंट करने पर काम करते हैं। तो इस तरीके से एक पर्टिकुलर रीज़न पे जो बहुत सारे पीपल्स काम करते हैं एक पर्टिकुलर समस्या को लेकर, तो वो एनजीओ की तरीके से आप उसको देखते हैं। They work on a aspects like the understanding the internal relationship of various natural resources, assessment of the resource requirement and the planning of the resource management, है ना। रिसोर्सेज रिक्वायरमेंट के बारे में वो देखते हैं, फिर उसको प्लान करते हैं कैसे हम उसको मैनेज कर सकते हैं, तो डिफरेंट तरीके से वो काम करते हैं। They also help the government to obtain the relevant information for promoting and facilitating the implementation of major environmental programs. मतलब ये कहीं ना कहीं गवर्नमेंट के लिए भी यूजफुल रहते हैं, क्योंकि उस पर्टिकुलर क्षेत्र में किस तरीके की एनवायरमेंटल समस्या है वो यही ऑर्गेनाइजेशन उनको बताएंगी गवर्नमेंट को, जिससे कि वो मेजर एनवायरमेंटल प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट कर सकें और प्रोटेक्ट कर सकें एनवायरमेंट को वहाँ के, है ना। तो ये कहीं ना कहीं रोल निभाती हैं एनवायरमेंट को प्रोटेक्ट करने में। ठीक, चलिए आगे बात करेंगे। Today the necessity of the environment awareness and the enforcement, uh, enforcement is more demanding and urgent than the even, even before. मतलब इससे पहले और जो एनवायरनमेंट की बात होती थी तो उसके कंपैरिजन में अब ये बहुत चीज़ें ज़रूरी हो गई हैं कि हम एनवायरनमेंट पर बात करें, एनवायरनमेंट को लेकर अवेयरनेस हो। आगे बात करते हैं the importance of the public awareness and NGO involvement in the environment protection is acknowledged worldwide. मतलब पब्लिक की अवेयरनेस और एनजीओ का इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़रूरी हो गया है आज के समय में। Areas of the inter intervention of these NGOs are environmental protection are awareness generation, resource development and the documentation. तो NGOs जो हैं वो कहीं ना कहीं हर क्षेत्र में काम करती हैं। Environmental Protection Act जैसे कि आप अवेयरनेस जनरेशन के बारे में एनजीओ काम करती है, रिसोर्सेज डेवलपमेंट पर एनजीओ काम करता है, डॉक्यूमेंटेशन क्रिएट करने में एनजीओ काम करता है, है ना। जैसा अभी हमने इस बताया आपको कि ये कहीं ना कहीं गवर्नमेंट को भी कोई एक बड़ा प्रोजेक्ट या बड़ा प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कराने में हेल्प करते हैं, है ना। Introducing of the alternative livelihoods, coordination and the assistance with the various governmental departments, habitat monitoring management and the restoration etcetera. इन सब फील्ड में सब क्षेत्र पर काम करता है आपका NGO, many NGOs are working at the international, national and regional level for the said cause. मतलब एनजीओ ऐसा नहीं कि एक पर्टिकुलर क्षेत्र की बात कर रहे हैं, क्षेत्र के रीजनल भी लेवल पे भी काम करता है, नेशनल लेवल पर भी और इंटरनेशनल लेवल पर। तो ये आपका एनजीओ का रोल समझ में आया होगा आपको एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने में, ठीक है। चलिए अब आप बात करते हैं PopulationGrowth की। हम इसके बारे में लास्ट वीडियोस में भी वैसे बात कर चुके हैं, लेकिन यहाँ पर ये टॉपिक दिया हुआ है तो यहाँ पर हम डिटेल में इसको जानेंगे, ठीक है। The term population basically refers to the number of peoples living in a specific area like a city or town, a country, a region or a continent or the entire world. मतलब पॉपुलेशन क्या है basically? Population number of peoples जो एक जगह पर रहते हैं, वो चाहे सिटी की बात कर लीजिए, कंट्री की बात कर लीजिए, रीजन किसी एक क्षेत्र की बात कर लीजिए, कंटेंट कंटिनेंट की बात कर लीजिए या फिर पूरे वर्ल्ड की बात कर लीजिए, है ना। A census which is the act of collecting, analyzing, assembling and disseminating statistics about the population is commonly used by the governments to determine the amount of the resident people within their jurisdictions. मतलब सेंसस जो यानी कि जिसको हम बोलते हैं, क्या कहते हैं उसको, एक तरीका है जिसमें हम कलेक्ट करते हैं, एनालाइज करते हैं, असेंबलिंग करते हैं कि कितने पीपल्स वहां पर रह रहे हैं, कितने पीपल्स का रेजिडेंस है इस क्षेत्र में, है ना। तो ये आपका सेंस, सेंसस के मदद से होता है जो गवर्नमेंट कराती है, ठीक है। The enormous increase in the number of pupils a persons on the planet is referred to as the PopulationGrowth. मतलब बहुत तेज गति से जो नंबर ऑफ पीपल्स बढ़ रहे हैं, पर्सन्स बढ़ रहे हैं, that's called the PopulationGrowth. आगे बात करते हैं, कहाँ गया पेन, ये रहा। Our population numbers were largely steady for the majority of human history. Food, water, energy and medical care becomes more accessible and reliable as a result of invention and industrialization, है ना। यानी कि इन्वेंशन या इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से food, water, energy, medical cares, इन सब की ज़्यादा डिमांड हो जाती है। As a result the world wide human population grow swiftly and further continues to grow with dramatic effect on the global climate and ecosystem, जिसका कहीं ना कहीं ड्रामेटिकली फॉर्म में ग्लोबल क्लाइमेट और इकोसिस्टम पर इफेक्ट पड़ रहा है। As people Adjust to and mitigate climate and environmental changes, they will require technological and social innovations to assist each other and support the world's population, है ना। तो मतलब जो पीपल्स हैं वो मिटिगेट क्लाइमेट एंड एनवायरमेंटल चेंजेस की को यहाँ पर बढ़ा रहे हैं, Population growth जैसे हो रही है, तो they will require to technologically and sociology assist each other. यहाँ पर जरूरत है एक दूसरे को असिस्ट करने की, है ना, सपोर्ट करने की, वर्ल्ड पॉपुलेशन को देखते हुए, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं। Human population growth poses a large number of effects on the earth system, including increasing the amount of natural resources that are generally extracted from the environment. मतलब ज़्यादा पॉपुलेशन रहेगी तो ज़्यादा नेचुरल रिसोर्सेज का यूज होगा। आगे फॉसल फ्यूल्स जैसे gas, oil, coal, minerals, water, plant, wild life particularly in the oceans are among these resources, जो ये नेचुरल रिसोर्सेज हैं। The removal of resources in turn frequently release waste and pollutants, lowering water and air quality and endangering human and the other species health. मतलब जब Population growth हुई तो इनकी ज़्यादा कंजम्पशन होगी, इनमें कमी आएगी, इनकी क्वालिटी में कमी आएगी और वो कहीं ना कहीं ह्यूमन बींग्स की हेल्थ को या फिर अदर स्पीसीज की हेल्थ को अफेक्ट करेगी। आगे increasing the amount of the fossil fuels burned for the energy generation, transportation and the industrial activities. मतलब ज़्यादा जनरेशन होगी, ज़्यादा पॉपुलेशन होगी तो जो फॉसल फ्यूल्स हैं इनकी बर्निंग भी ज़्यादा होगी एनर्जी को जनरेट करने के लिए। जैसे ट्रांसपोर्टेशन बढ़ गए हैं, व्हीकल्स हो गए, आपके प्लेन्स हो गए, बसेस हो गई, है ना, कार्स हो गई, और इंडस्ट्रीज़ भी ज़्यादा लग रही हैं, उनमें एक्टिविटीज़ ज़्यादा हो रही हैं, तो दैट मीन्स कहीं ना कहीं फॉसल फ्यूल्स ज़्यादा बर्न होगी जब आपकी Population growth करेगी। Drinking, agriculture, recreation and the industrial operations all demand more fresh water, है ना। Lakes, rivers, the ground, man made reservoirs all provide the fresh water. जैसे जैसे Population growth हो रहा है वैसे वैसे ड्रिंकिंग वाटर, एग्रीकल्चर के लिए, इन सब के लिए कहीं ना कहीं ज़्यादा वाटर की नीड होगी, है ना। आगे environmental consequences are becomes more serve, है ना, मोर मतलब ज़्यादा सर्व करने की जरूरत होगी क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ रही है। To accommodate rising peoples, forest and the other habitats are disturbed or destroyed to build urban areas, including the residences, businesses and the highways. यानी कि अगर हम सिविलाइजेशंस की ही बात करते हैं एक एग्जांपल, तो उसको बढ़ाने के चक्कर में कहीं ना कहीं हम फॉरेस्ट को कट करते हैं, अपनी ज़रूरतों को बढ़ाने के लिए हम पेड़ पौधों को काटते हैं, है ना। आगे बात कर लेते हैं। Furthermore as the population rises more land is being used for the agriculture. मतलब जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ेगी तो एग्रीकल्चर में जो हम खाना अपना बनाते हैं उसके लिए लैंड की ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी, है ना। Purpose like the those to supporting livestock and growing the crops, मतलब फसल उगाने के लिए। This in the turn has the potential to reduce the species populations, geographical ranges, biodiversities and the organism interactions. जिस वजह से आपका जो रिडक्शन होगा स्पीसीज में, जियोग्राफिकल रेंजेस में, बायोडाइवर्सिटी में और ऑर्गेनिज्म का एक दूसरे के बीच का इंटरेक्शन, ठीक है। तो ये कुछ ना कुछ आपकी चीज़ें PopulationGrowth की वजह से आपको देखने को मिलती हैं हर क्षेत्र में। अब क्या इफेक्ट होते हैं PopulationGrowth के अवर एनवायरनमेंट्स में, अगर हम इसको पॉइंट के हिसाब से देखें तो ज़्यादा वेस्ट जनरेट होगा, जितनी ज़्यादा पॉल्यूशन उतना ज़्यादा सॉलिड वेस्ट जनरेट होगा, जिससे कि डाइवर्सिटी में लॉस देखने को मिलेगा, अभी हमने बात की ऊपर। स्ट्रेन ऑन फॉरेस्ट, जो पेड़ पौधे हैं उनका कटान ज़्यादा हुआ क्योंकि रहने के लिए ज़्यादा जगह चाहिए, खेती करने के लिए ज़्यादा लैंड की ज़रूरत होगी, है ना। अर्बनाइजेशन हो रहा है, यानी कि ज़्यादा अर्बनाइजेशन करना पड़ेगा, रहने के लिए ज़्यादा जगह की ज़रूरत होगी। इंडस्ट्रियलाइजेशन ज़्यादा होगा क्योंकि सबको मतलब फिर अपने खाने के लिए, रहने के लिए कुछ ना कुछ काम चाहिए, है ना। फिर लैंड डिग्रेडेशन होगा, जैसा कि मैंने बताया आपको कि फॉरेस्ट को काटना पड़ेगा रहने के लिए, खाना खाने के लिए, ज़्यादा उपज करने के लिए, तो वो लैंड का डिग्रेडेशन होगा। ट्रांसपोर्ट डेवलपमेंट, ट्रांसपोर्ट ज़्यादा चलेंगी जिससे कि फॉसल फ्यूल्स ज़्यादा बर्न होंगे और उस फॉसल फ्यूल्स के ज़्यादा बर्न होने से अर्थ का टेम्परेचर बढ़ेगा, यानी कि ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी और उससे क्लाइमेट चेंज होगा। वहीं पर प्रोडक्टिविटी भी ज़्यादा बढ़ानी पड़ेगी जैसे जैसे PopulationGrowth करेगा, बढ़ेगी, है ना। तो ये कहीं ना कहीं PopulationGrowth के इफ़ेक्ट्स हैं जो हमारे एनवायरनमेंट पर हो रहे हैं और ये बहुत ही डेंजर है, ठीक है, हमारे लिए और हमारे आने वाले जो भी ह्यूमन बींग्स हैं उनके लिए। सस्टेनेबल डेवलपमेंट में हमें इसी बात पर ध्यान रखना है, ठीक है, इन सोर्सेज को बचा कर रखना है आने वाली जनरेशन्स के लिए भी, ठीक है। तो ये कुछ इफेक्ट्स थे पॉपुलेशन के। अब बात करते हैं Environmental Education की। What is Environmental Education, इसकी बात करें तो डेफिनेशन में Environmental Education is a learning process that increase pupils knowledge and awareness about the environment and associated changes, develops the necessary skills and the exercise the address the challenges and fosters attitude, motivations and the committee, uh, commitments to make informed decisions and take the responsible actions. ये टिबलिसी डिक्लेरेशन ने 1978 में डेफिनेशन दी थी Environmental Education की। तो अगर सिंपल वे में मैं बताऊं तो Environmental Education एक लर्निंग प्रोसेस है जिसमें प्यूपिल्स की नॉलेज बढ़ती है, वो अवेयर होता है अबाउट द एनवायरनमेंट, जिससे कि वो फिर एसोसिएट चैलेंजेस जो होते हैं उसके सामने एनवायरनमेंट की उस प्रॉब्लम को लेकर वो उन पे काम करता है, उससे उसका कॉन्फिडेंस बढ़ता है, मोटिवेशन मिलता है। तो ये सारी चीज़ें Environmental Education से ही हो पाती हैं। अगर आप सिंपल अपने ऊपर ही बात करें, आप इस सब्जेक्ट को पढ़ रहे हैं, इस सब्जेक्ट को पढ़ने के बाद ही आपको सारी चीज़ें पता चली हैं कि किस किस तरीके का एनवायरनमेंट पॉल्यूशन हमारे आसपास हो रहा है, है ना। तो कहीं ना कहीं आप उसके से अवेयर हुए हैं और इस इन चीज़ों को पढ़ के कहीं ना कहीं आप एक से दो परसेंट इन चीज़ों को रोकने की कोशिश भी करेंगे अपने आप से। जो पहले आप पॉल्यूशन कर रहे थे उस पर कहीं ना कहीं काम करके आप उसको रोकेंगे, है ना। और अगर U N E S C O के अकॉर्डिंग अगर आप डेफिनेशन की बात करें, according to the U N E S C O के, तो environmental education is a way to implementing the goals of the environmental protection. मतलब Environmental Education का जो मेन पर्पज है इस डेफिनेशन के अकॉर्डिंग वो है implement the goal of environment protection. कैसे हम इंप्लीमेंट कर सकते हैं अपने गोल को एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए। It is not a separate branch of science but life long interdisciplinary field of study. मतलब ये एक साइंस की ब्रांच हम नहीं कहेंगे, लेकिन ये हमें अपने जीवन जीने के लिए अवेयरनेस जरूरी है, है ना। It means education towards the protection and enhancement of the environment and education as an instrument of development for improving the quality of life of human communities. जिससे कि मतलब एजुकेशन का मतलब ये नहीं है कि हम कहीं पर इसमें क्षेत्र में आगे निकल जाएंगे, नाम रोशन करेंगे, नहीं, हमारे जो लाइफ है उसकी क्वालिटी को, जीने की क्वालिटी को इम्प्रूव करना ही आपका Environment Education का उद्देश्य रहता है। यानी कि आपको अवेयर करना है, जो चीज़ें आपके आसपास हैं उनको कैसे बचा के आप रखेंगे उसके बारे में अवेयर करना। ऑब्जेक्टिव ऑफ Environmental Education के क्या हैं? The role of environmental education is important in the real realization of the necessity of maintaining a friendly and well balanced relationship between the man and the nature. The general objective of the environmental education including the following. First one is to develop the sense of awareness among the students about environment and its various problems. जिस वजह से आप पढ़ रहे हैं और कहीं ना कहीं एक से दो परसेंट आपके अंदर ये अवेयरनेस जरूर आई होगी। आगे बात करते हैं।
To help the students in realizing the inter relationship between man and environment, यानी कि ये स्टूडेंट्स को रियलाइज कराता है कि कैसे इंटर रिलेशन बनाना है मैन और एनवायरनमेंट के बीच में। To inform the students about the social norms that providing unite unity with environmental characteristics. To create the positive attitude about the environment among the students, students के अंदर पॉजिटिव एटीट्यूड क्रिएट करना है एनवायरनमेंट को लेकर। To develop proper skill require for the fulfilment of the aims of the environment education and educational evaluation. ठीक है, तो ये कुछ ऑब्जेक्टिव हैं Environmental Education के जो हमें माइंड में रखने हैं और इन पर हमें ध्यान देना है। आगे बात करें, to help the students in realizing the importance of taking proper step to solve the environmental problems, यानी कि कैसे हम एनवायरमेंटल प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, उसके लिए हमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट स्टेप्स लेनी है। To develop the required curiosity among the student for the realization of environmental problems so that they would be inspired to work for the solution of such problems। मतलब उनको के अंदर क्यूरियोसिटी पैदा करनी है कि कैसे वो एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करें, है ना। To create the appropriate situation for the students to participate in in the process of decision making about the environment, है ना। उनके अंदर मतलब इस तरीके की सिचुएशन क्रिएट की जाए कि वो कैसे डिसीजन ले सकते हैं एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए, सही करने के लिए, इंप्रूव करने के लिए। To develop the capability of using skills to fulfil the required aims, to realise and solve the environmental problems through the social, political, cultural and the educational process. ठीक है, यानी कि कैपेबिलिटी स्किल्स को इंट्रोड्यूस करना है जिससे कि फुलफिल हो सके रिक्वायर्ड एम या फिर सॉल्व करें एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स को socially, politically, cultural and educational process, है ना। To enlighten the pupils on the physical component of the environment. आगे to inform the inform them about their dependence on the environmental resources, उनकी क्या डिपेंडेंसी है एनवायरमेंटल रिसोर्सेज पर। फिजिकल कंपोनेंट्स को हमें एनलाइट लाइट करना है जो एनवायरनमेंट को कहीं ना कहीं हार्म पहुंचाते हैं या फिर उनके लिए काम कर रहे हैं एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए। To enlist them about the changes in the environment in the last decade and the consequences of their present actions, मतलब उन पे हमें हाईलाइट करना है कि क्या चेंजेस हुए पिछले दशक से अब के समय में, ठीक है, और उन पे हमें काम करना है, ठीक है। इन सब के बारे में अवेयरनेस क्रिएट करना ही Environmental Education का एम होता है स्टूडेंट के लिए। To alert them about the consequences of human action on the environment both on the man himself and other form of the life, मतलब किस तरीके से ह्यूमन पे एनवायरनमेंट का इफेक्ट है या कैसे ह्यूमन डिपेंड है एनवायरनमेंट पर, वो सारी चीज़ें पता हो, उसके अब बारे में अवेयर रहें। To create the concern for the environment quality and the concentration conservation and to the foster understanding of the man's relationship and the interaction with the ecosphere, है ना। तो ये आपका एम होता है। To develop person, community and national sanitation and conservation ethics. मतलब जैसे अभी हमने एनजीओ की बात की, तो जब मतलब अवेयरनेस हो जाएगी एक क्षेत्र के पीपल्स में, स्टूडेंट्स में, तो उससे क्या होगा, एक कम्युनिटी बनाएंगे, एक एनजीओ बनाएंगे, फिर काम करेंगे, है ना। तो इस तरीके से अवेयरनेस क्रिएट करना EnvironmentalEducation का एम रहता है। To awaken appreciation of the aesthetic quality of the nature in order to encourage its use for the recreation, है ना। तो ये सब ऑब्जेक्टिव हैं EnvironmentalEducation के एक स्टूडेंट लाइफ के लिए, या फिर अगर कोई एनजीओ है तो उसमें काम करने वाले लोगों का एनवायरमेंटल के प्रति जो अवेयरनेस प्रोग्राम है उसमें ये एम्स होने चाहिए जो कहीं ना कहीं हेल्पफुल होंगे हमारे एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए, क्योंकि अपने एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने में कहीं ना कहीं इंडिविजुअली हमें सहयोग करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए, ये ऑब्जेक्टिव्स यहाँ पर इस पिक्चर में लिखे हुए हैं पॉइंट्स में, आप इनको पढ़ सकते हैं यहाँ से, ठीक है। चलिए, अब स्कोप क्या है EnvironmentalEducation की, तो अगर हम बात करें तो scope of environmental education can be describe as the education for the environment, education about the environment and education for the environment, है ना। मतलब कहने का ये है कि एजुकेशन एनवायरनमेंट से क्या ले रहे हैं हम, ये एक स्कोप है EnvironmentalEducation का। Education about the environment, about the environment, environment के बारे में हम एजुकेशन लेना, that's the scope of the environmental education. और third one is the education for the environment, environment के लिए एजुकेशन, समझ गए ना। स्कोप का मतलब यानी कि एनवायरनमेंट से क्या एजुकेशन ले रहे हैं, एनवायरनमेंट के लिए क्या एजुकेशन ले रहे हैं, और एजुकेशन एनवायरनमेंट के बारे में। तो ये स्कोप है EnvironmentalEducation की। The scope of the environmental education and the awareness और environmental extension services covers all field of the environmental science. This include the effect of man on environment, how he had exploited and devastated it, polluted it, but more importantly, how man can save itself from the problem which he has caused through the abuse, misuse and overuse of the resources provided by the nature. मतलब कहने का ये है कि स्कोप क्या है EnvironmentalEducation का, वो ये है कि EnvironmentalEducation इतनी अवेयरनेस आपके अंदर ला दे कि आप ये जान सकें कि आप किस तरीके से एनवायरनमेंट को हार्म पहुंचा रहे हैं, फिर कैसे आप उस हार्म से बच सकते हैं या कैसे उस हार्म से, उस यूज से आपने जो एनवायरनमेंट को हार्म पहुंचाया है उसको कैसे आप फुलफिल कर सकते हैं। तो these are the scope of the environment, जो इन तीन पॉइंट्स में आपको क्लियर हो गया होगा क्या क्या चीजें हैं, है ना। Environmental education should not only focus on the effect of environmental degradation but very importantly to understand of the fundamental causes. मतलब Environmental Education का फोकस केवल और केवल ये ना हो कि कैसे एनवायरमेंट डिग्रेड, एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन के बारे में, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंटली ये है कि अंडरस्टैंड हो कि फंडामेंटल कॉजेस क्या हैं, उनको समझने की जो बात है, है ना। These should also include the examination of social and economical factors that aggravate environmental degradation. ठीक है, तो ये स्कोप रहते हैं Environmental Education के। चलिए, guiding principle for the environment education की अगर हम बात करें, consider the environmental, environment in its totality, natural and built technological and sociological structure. Environmental education to be continuous life saving process. Environmental education to be interdisciplinary in its approach. Examine major problems, uh, major environmental issues for from local, national या international point of views. Environment education to focus on the current and potential environmental situations. Promote the value and necessity of local, national and international cooperations in the prevention and solution to environmental problems. Explicitly consider environmental aspects of plan for the development and growth. Enhancement of position of learners in making decision concerning their environment and accept responsibilities. तो ये कुछ गाइडलाइंस हैं Environmental Education के लिए, मतलब किन पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए आपको Environmental Education प्रोवाइड कराना है। ठीक है, तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जिनको ध्यान में रखते हुए हमें एजुकेशन प्रोवाइड करानी है एनवायरमेंटल। ठीक है, मतलब किस तरीके से हम नेचुरली जो सोर्सेज हैं उनको हार्म पहुंचा रहे हैं, उनके बारे में जागरूक करना, उनको जानना, है ना। इन फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए कैसे हम डेवलप कर सकते हैं अपने एनवायरनमेंट को, कैसे हम ग्रोथ कर सकते हैं एनवायरनमेंट की, है ना। तो ये सब जो पॉइंट्स हैं इनको ध्यान में रखते हुए हमें Environmental Education देनी है। ठीक है, तो ये कुछ गाइडिंग प्रिंसिपल्स हो गए Environmental Education के। और एक दो पॉइंट आगे हैं, enable learners to discover symptoms and real and potential causes of the environmental problems, enhance the learners ability to develop the critical things and problems solving skills, है ना, उनके अंदर स्किल्स को डेवलप करना है।
Utilize the different learning environment and approaches to learning, teaching about and form of the environment with emphasis on first hand information, है ना। तो ये कुछ प्रिंसिपल्स होने चाहिए जिसको ध्यान में रखते हुए Environmental Education देनी चाहिए और एक स्टूडेंट को ग्रहण करनी चाहिए, ठीक है। अब components of the Environmental Education की अगर हम बात करें तो जैसे नॉलेज एंड अवेयरनेस हो गया, है ना, फिर एटीट्यूड हो गया, फिर skill and the capacity building हो गया, इवोल्यूशन हो गया और पार्टिसिपेशन हो गया। तो these all the components of the Environmental Education. मतलब हमें नॉलेज होनी चाहिए, अवेयरनेस होनी चाहिए, ये कंपोनेंट है Environmental Education का। उससे हमारा एटीट्यूड हाई रहे, ये आपका कंपोनेंट है Environmental Education का। Skill and the capacity building, हमारे अंदर एबिलिटी होनी चाहिए, this is also an component of the Environmental Education. Evolution के बारे में हमें पता होना चाहिए, ये भी एक कंपोनेंट होगा, और उसमें हम कैसे पार्टिसिपेट कर रहे हैं, this is also a component of the Environmental Education. ठीक है, क्लियर हुआ? चलिए, तो ये आज का लेक्चर था। इसमें एक टॉपिक छूट गया है क्या? सॉरी, एक <laughs> Women Education का टॉपिक अभी रह गया है, है ना। <laughs> पहले ही thank you नहीं करना है, तो एक सेकेंड मैं इसको सेट कर लेता हूँ। ये Women Education पे हमें बात करनी है, लास्ट टॉपिक है इस यूनिट का, Women Education. देखिए एक्चुअल में क्या है कि वुमेन आज के समय में आप देखते भी हैं कि जो वुमेन की एजुकेशन है वो कितनी इंपॉर्टेंट हो गई है हमारे देश के लिए, हमारे क्षेत्र के लिए और हमारे लिए भी, क्योंकि वुमेन हर एक फील्ड में कहीं ना कहीं इन्वॉल्व रहती है हर क्षेत्र में, तो उसको एजुकेट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे आप सपोज घर में ही देख लीजिए, घर में जो मम्मी हैं आपकी खाना बनाती हैं, तो खाना बनाते समय जो वेस्ट है वो जो क्रिएट हो रहा है उसको आपको कैसे यूटिलाइज करना है, कैसे उसको मतलब अरेंज करना है, this is also a education. पता होना चाहिए। ऐसा ही नहीं कि हमने वेस्ट को ऐसे ही फेंक दिया तो वो कुछ दिनों बाद आपके घर में पड़ा है, सड़ने लगेगा, तो वहां से प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। तो इसलिए भी इस एनवायरमेंटल टॉपिक्स को या एनवायरमेंटल की जो प्रॉब्लम है उनको ध्यान में रखते हुए वुमेन्स का एजुकेशन बहुत ज़रूरी है। ठीक है, तो चलिए बात कर लेते हैं। Nowadays the importance of the women education is growing day by day. It is not only important to educate the girls and women, but also it is necessary to provide them with basic facilities. In many countries, especially in developing countries, the literacy rate of the women is low as compared to the men's. जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनमें लिटरेसी रेट कम है मेंस के कंपैरिजन में, और Women Education का जो मोटिव है, इंपॉर्टेंस है, वो ये ना हो केवल हम कि गर्ल्स को एजुकेट कर रहे हैं, वुमेन्स को, बट उसमें हमें प्रोवाइड कराने हैं उनको सभी फैसिलिटीज, है ना। The main reason behind this literacy rate among womens is the lack of the proper resources. इसका जो मेन कारण है वो lack of the proper resources है, रिसोर्सेज की कमी होना। Women's education in India, the situation of women's education is not very good. India में भी बहुत अच्छी नहीं है। अकॉर्डिंग टू द सेंसस 2011, मतलब 2011 की जन, जनगणना के हिसाब से अगर हम देखें, the literacy rate of the Indian womens was 64.6%. This number is quite low as compared to the literacy rate of the men's, which is लगभग नाइन, एटी वन परसेंट, है ना, यानी कि 81% के कंपैरिजन में ये कम है। There are many reasons behind this literacy rate among women. इसमें बहुत ज़्यादा ऐसे रीजंस हैं जिसकी वजह से लिटरेसी रेट डाउन है, और सबसे बड़ा कारण तो वुमेन्स की एजुकेशन ही है, क्योंकि जब एक वुमेन जो पहले से ही घर में है वो एजुकेटेड नहीं है तो वो अवेयर नहीं होगी अपनी लड़की को पढ़ाने के लिए, है ना, तो ये भी एक कारण है। The most important reason in the lack of proper resources in India, most of womens are illiterate because they are not allowed to go for the education. उनके घर वाले उनको एजुकेशन लेने जाने नहीं देते हैं, ये एक सबसे बड़ा कारण है इंडिया में। सोसाइटी थिंग्स, सोसाइटी क्या सोचेगी उसकी थिंग्स के बारे में, that mens must educate their childrens specially girls because they think that women's role in only to take care of the house and the family. और दूसरा रीजन ये होता है कि जो हमारी सोसाइटी है वो ये सोचती है कि जो वुमेन्स हैं वो केवल और केवल उनका रोल है घर पर रहना, घर की केयर करना और फैमिली की केयर करना, बस। इसी वजह से एक ये कारण है कि लिटरेसी रेट वुमेन्स का डाउन है। ठीक है, आगे बात करते हैं। If she starts growing to school और university then who will look after her house. मतलब उनके बाद अगर वो स्कूल जाएंगी, यूनिवर्सिटी जाएंगी पढ़ने, तो उसके बाद घर को कौन देखेगा, है ना। Moreover sometimes when womens send their children to school, they are not allowed to sit in the same class as their male counterparts. मतलब दूसरा रीजन ये भी रहता है कि जिस क्लास में मतलब स्टूडेंट्स, मेल स्टूडेंट्स बैठे हैं, उस क्लास में वुमेन्स स्टूडेंट कैसे बैठ सकती हैं, तो ये भी कहीं ना कहीं माइंड में है सोसाइटी के। लेकिन आज के समय में आप देख रहे हैं अवेयरनेस बढ़ रही है इन सभी चीज़ों से, जो आप ये एनवायरनमेंट पढ़ रहे हैं इन सभी चीज़ों से कहीं ना कहीं अवेयरनेस बढ़ रहा है, और गवर्नमेंट भी इन चीज़ों को प्रमोट कर रही है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, आप सुनते भी हैं, है ना। तो कहीं ना कहीं सिचुएशंस बढ़ रही हैं, लेकिन अगर आप आंकड़ों की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं आंकड़ों में भी अगर हम ओवरऑल निकालते हैं तो वो कमी है।
लेकिन जैसे जैसे अवेयरनेस बढ़ेगी वैसे वैसे प्रॉब्लम सॉल्व भी की जाएंगी, ठीक है। आगे बात करते हैं, there are many reasons behind the importance of the women's education, some of these reasons are given below. जैसे women education is important for the development of the country, बिल्कुल सही बात है। A country can only develop, a country can only develop if its womens are educated. एक कंपनी तभी डेवलप बोली जाएगी जब वो उसमें रहने वाली वुमेन्स जो हैं, महिलाएं हैं, वो भी एजुकेटेड हों। Educated womens can play an important role in the development of their families also, क्योंकि वो फैमिली का केयर तो करेगी तब भी, और उसके बाद जो डेवलपमेंट होगा फैमिली का वो भी अच्छे तरीके से होगा। आगे बात करते हैं, educated womens are less likely to get married at an earlier age, जो कि सबसे बड़ी समस्या होती थी पहले कि एक छोटी उम्र में ही ब्याह कर दिया जाता था, मैरिज कर दी जाती थी। तो अगर एजुकेटेड वुमेन है, उसको पता है कि कितनी एज में शादी की जाती है, तो वो आपका अर्लियर एज मैरिड जो है वो कम हो जा-, हो जाएगी, और अब हो भी गई है, ठीक है। आगे, educated womens can contribute to the economic development of their country, और जब एजुकेट वुमेन रहेगी तो वो कहीं ना कहीं काम भी करेंगी और वो कहीं ना कहीं हमारे देश की, हमारे कंट्री की एनवायरनमेंट, इकोलॉजिकल डेवलपमेंट को भी बढ़ाएंगी, है ना। आगे, women education is necessary for the empowerment of the womens. Womens की पावर को बढ़ाने के लिए भी एजुकेशन जरूरी होते हैं, क्योंकि कुछ वुमेन्स को पता ही नहीं होता है कि अगर उस, उनके साथ कोई मिसबिहेव हो रहा है तो उन, वो क्या करें, उनको उनकी जानकारी नहीं है, तो इसमें भी आपका डेवलपमेंट होगा। आगे, educated women can raise awareness about the various social issues, और जिस वजह से अब वेरियस सोशल इश्यूज को भी अवेयर कर पाएंगी वुमेन्स जो एजुकेटेड रहेंगी। आगे, educated womens can act as a role model for the younger generation, और एजुकेशन जो एजुकेटेड वुमेन है वो यंग जनरेशन के लिए कहीं ना कहीं रोल मॉडल की तरह सामने आएंगी, ठीक है। तो ये कुछ रीजंस हैं जिसकी वजह से आप समझ सकते हैं कि वुमेन्स का एजुकेट होना कितना जरूरी है। ये एक लिटरेसी रेट दे रखा है यहाँ पर दो हज़ार, अ, उन्नीस सौ इक्यासी से दो हज़ार सत्रह के बीच का, ठीक है, जिसमें अलग-अलग रीजंस पर आप देख सकते हैं वुमेन्स का एजुकेशन लेवल बढ़ा है, लेकिन ओवरऑल अगर आप इस नंबर की बात करते हैं तो अभी भी कम है, ठीक है, क्लियर है। तो ये यहाँ पर लिटरेसी रेट दिया हुआ है। तो फाइनली ये आपका आज का सेशन था जिसमें हमने यूनिट फिफ्थ को कंप्लीटली वन शूट वीडियो में ख़त्म कर दिया है। सेशन कैसा लगा है आपको, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं, ठीक है। और साथ ही साथ मैंने जैसा स्टार्टिंग में बताया था, आप ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के साथ वीडियो को शेयर करें जिससे कि सभी बच्चों तक इस वीडियो का लाभ पहुंच सके और वो अपने टॉपिक्स को अच्छे से कवर कर सके। और मतलब टॉपिक तो छोड़िए आप, ये एक इतना बड़ा इशू है, अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस इसके बारे में लोगों तक पहुंचाएंगे तो कहीं ना कहीं आप जो एजुकेशन ले रहे हैं उसकी वैल्यू बढ़ जाएगी। क्योंकि Environmental Education आपको क्यों दिया जा रहा है, क्योंकि आप अवेयर हो, अवेयर होकर अवेयरनेस फैलाएं।
तो वही चीज़ आपको वीडियो को शेयर करके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचानी है, जिससे कि वो जो आसपास उनके एनवायरनमेंट है उसको बचा कर रखें। ठीक है, तो चलिए अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, जिसमें हम अब कंप्लीट एनवायरनमेंट को देखेंगे और कुछ जो टॉपिक्स मैंने आपको बताए इंपॉर्टेंट उन पे हम बात करेंगे, उनकी एक वीडियो लेकर आएंगे जिसमें हम सारे जो एक्ट्स हैं जो Environmental Protection Act से पहले बने हुए थे उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे और भोपाल गैस ट्रेजेडी जो थी उसके बारे में हम बात करेंगे। फिर एक पूरा वीडियो पूरे एनवायरनमेंट का एक वीडियो लेकर आएंगे जिसमें आपको एनवायरनमेंट के पूरे बारे में एक साथ एक वीडियो में बता दिया जाएगा। ठीक है, तो चलिए, जय हिंद, जय भारत।